हेलो दोस्तों दोस्तों स्वागत है आपका एक और नई वीडियो के साथ में। और दोस्तों आज है मेरे पास में realme C3। जी हाँ दोस्तों, बैक साइड से देख लीजिएगा तो realme C3 अगर बात करें मेरे पास ये अभी कितना पुराना हो चुका है, तो लगभग हमारे पास ये डिवाइस एक साल पुरानी है। जी हाँ दोस्तों, एक साल पुरानी है। तो चलिए एक बार आप इसी फ़ोन का अबाउट फ़ोन भी देख लीजिएगा। तो मैं सेटिंग में आ चुका हूँ और यहाँ पे अबाउट फ़ोन पे क्लिक कर देते हैं और आपको दिखा देते हैं मेरे पास ये फ़ोन कौन सा वेरिएंट है। तो देख सकते हो मेरे पास है realme C3, जो कि मेरे पास फोर जी बी रैम और वहीं sixty four G B internal storage वाला वेरिएंट है। तो चलिए PUBG पर सीधे क्लिक करते हैं और दिखाने वाले हैं, अगर आज भी आप इसमें BGMI, PUBG या call of duty खेलते हो तो भाई ये गेमिंग में आपको कैसी परफॉर्मेंस देने वाला है और BGMI के अंदर ये कौन-कौन से ग्राफिक्स को सपोर्ट करने वाला है और इस फोन का जायरोस्कोप कैसा वर्क करने वाला है। तो हम पहले भी इस फोन पर वीडियो बना चुके हैं, अगर आपने वो वीडियो देखी है तो काफ़ी अच्छी बात है, अगर आपको वीडियो देखनी है तो आप चैनल विजिट कर सकते हो। दोस्तों बात करें इसी फ़ोन के जायरोस्कोप के बारे में, तो इस फोन का जायरोस्कोप डिले था और अभी की बात करूँ तो अभी भी डिले ही होगा, क्योंकि इसमें सारे अपडेट जो भी अपडेट आए हैं हमने सारे अपडेट कर लिए हैं और उस अपडेट के बाद में भी जायरोस्कोप फिक्स नहीं हुआ है। तो एक सॉफ्टवेयर प्रॉब्लम नहीं है, वो एक हार्डवेयर प्रॉब्लम है। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ, सेटिंग में जाके पहले ग्राफिक्स ही दिखा देते हैं फ़ोन कौन कौन से ग्राफिक्स को सपोर्ट करने वाला है। तो चलिए ग्राफिक्स पर क्लिक कर देते हैं। आप देख ही सकते हो स्मूथ में अल्ट्रा का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, बैलेंस में भी आपको अल्ट्रा का ऑप्शन मिल जाएगा। बात करूं एच डी की तो एच डी प्लस हाई का ऑप्शन ही आपको मिल पाता है। अगर बात करूं ग्राफिक्स की तो भाइयों इसके प्राइस के हिसाब से ये भी ग्राफिक्स काफ़ी अच्छे ग्राफिक्स हैं, क्योंकि इस फोन में जो आपको प्रोसेसर दिया गया है मीडियाटेक का हेलियो जी सेवेंटी का प्रोसेसर दिया गया है, जो कि जिस टाइम पे फ़ोन लॉन्च हुआ था उस टाइम पे इस फ़ोन के प्राइस में काफ़ी अच्छा ये फ़ोन था गेमिंग के लिए। तो जायरोस्कोप ऑलवेज ऑन है और जायरोस्कोप सेंसिटिविटी भी मैंने लगभग 400 कर रखी है ताकि आपको अच्छे से बता पाएँ अभी भी इस फ़ोन का जायरोस्कोप कैसा वर्क करने वाला है। तो चलिए दोस्तों आप देख ही सकते हो ग्राफिक्स। और मैं बात करूँ जायरोस्कोप की तो दोस्तों हाँ मैं कहूँगा जायरोस्कोप डिले है, लेकिन भाई अगर आप किसी और फ़ोन से इस फ़ोन के जायरोस्कोप को कंपेयर करोगे जो कि उसी टाइम पे लॉन्च हुआ था और इसके सेम प्राइस में है। जी हाँ दोस्तों, जिस टाइम पे फ़ोन लॉन्च हुआ था उस टाइम पे आठ हज़ार रुपये इसका प्राइस था। अभी की प्राइस की बात करूँ तो अभी तो इसका प्राइस दस हज़ार के आसपास है। मैं एक लिंक भी दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से भी चेक कर सकते हो कि लेटेस्ट प्राइस कितना है। तो दोस्तों अभी इस फ़ोन का प्राइस दस हज़ार है, लेकिन जिस टाइम पे फ़ोन लॉन्च हुआ था ना, अगर आप किसी नौ हज़ार आठ हज़ार के फ़ोन से इसे कंपेयर करोगे फ़ोन का जायरोस्कोप, तो फिर भी आपको realme C3 का ही जायरोस्कोप बेटर मिलने वाला है। हाँ, फिर भी ऐसा नहीं कहूँगा कि बिल्कुल फिक्स है, जायरोस्कोप इस फ़ोन का थोड़ा डिले है, लेकिन आप नॉर्मली यूज़ भी करके देखना चाहते हो तो कर सकते हो, इतना ज़्यादा डिले भी नहीं है कि आपको गेम प्ले को ख़राब कर देगा। तो चलिए गेम प्ले आप देखते रहिए, आगे की बात मैं आपको बाद में बताने वाला हूँ कि अभी भी आपको ये फ़ोन नया खरीदना है या नहीं खरीदना है। अगर आपको खरीदना है अभी तो इसी प्राइस में कौन सा फ़ोन खरीदना चाहिए। अगर बात करें इस फ़ोन की बैटरी के बारे में तो इस फ़ोन की बैटरी काफ़ी अच्छी खासी बैटरी है, पाँच हज़ार एम एच की बैटरी दी गई है। और बात करूँ बैटरी बैकअप की तो बैटरी बैकअप ठीक ठाक है, आपको इस फ़ोन को बार बार चार्ज करना नहीं पड़ेगा। एक साल बाद भी बैटरी बैकअप ठीक ठाक बना हुआ है, आपको ऐसे नहीं कि आप इस फ़ोन को बार बार चार्जिंग पर लगाते डोलोगे, नहीं, ऐसे नहीं, बैटरी बैकअप ठीक ठाक है इस फ़ोन के हिसाब से। बात करूं परफॉर्मेंस की तो अभी आप ये गेम प्ले देख रहे हो स्मूथ अल्ट्रा में, मैं आपको एच डी हाई में भी दिखाने वाला हूं एच डी हाई में हमें फ़ोन कैसी परफॉर्मेंस देने वाला है। तो अगर गेम प्ले की बात करूं तो मैंने एक टी डी एम मैच इसमें खत्म कर लिया है। चलिए एक और टी डी एम मैच स्टार्ट कर लेते हैं, उसके बाद में क्लासिक मैच के अंदर भी देखने वाला हूँ फ़ोन ने मुझे कैसी परफॉर्मेंस दी।
तो भाई बोल सकते हो कि एवरेज परफॉर्मेंस आज भी ये फ़ोन आपको दे रहा है। अगर नॉर्मली गेमिंग करते हो तो कर सकते हो, लेकिन एक अच्छी खासी गेमिंग पर आप पहुंच जाते हो, अच्छे खासे लेवल पर आप कर, करते हो गेमिंग, आप थोड़े अच्छे खासे प्लेयर हो तो भाई आपको इस फ़ोन में दिक्कतें मिलेंगी, क्योंकि भाई एक अच्छा खासा गेमिंग फ़ोन नहीं है आपके लिए। लेकिन फिर भी आप नॉर्मल से प्लेयर हो, अगर आप नॉर्मली गेमिंग करते हो, बस इंटरेस्ट के लिए गेमिंग करते हो तो आप इसमें गेमिंग कर सकते हो। और आपको एक और बात बता दूं, अगर आप इस फ़ोन को कंपेयर करोगे ना इस फ़ोन के प्राइस के हिसाब से किसी और फ़ोन से, तो भाई यही फ़ोन बेस्ट है गेमिंग के लिए, realme C3। हाँ वो बात अलग है, इसमें आपको फिंगरप्रिंट सेंसर नहीं दिया गया है, लेकिन अगर आप जाओगे Redmi 9 Prime की तरफ जो कि दस हज़ार में आपको मिल जाएगा, तो उस फ़ोन में आपको फिंगरप्रिंट सेंसर भी दिया गया है और इस फ़ोन से बैटरी भी थोड़ी आपको अच्छी दी गई है और उसके कैमरे भी इस फ़ोन से थोड़े बेटर आपको मिल जाएंगे। तो चलिए मैंने आपको लगभग सारी बातें बताई दी हैं। अब मैंने ग्राफिक्स भी चेंज कर लेता हूँ, आपको दिखा देता हूँ। एच डी हाई में भी देखने वाले हैं फ़ोन कैसी परफॉर्मेंस देने वाला है। तो चलिए मैंने एच डी हाई ग्राफिक्स को सिलेक्ट कर लिया है और देखने वाले हैं लैंड करते टाइम हमें फ़ोन कितने फ्रेम ड्रॉप देने वाला है। तो आप देख सकते हो ग्राफिक्स तो इस फ़ोन ने काफ़ी अच्छे से मुझे रेंडर करा रखे हैं। हाँ फ्रेम ड्रॉप और लैग आपको थोड़े थोड़े मिल जाएंगे, लेकिन स्मूथ अल्ट्रा में आपको फिर भी कम लैग मिलते हैं, कम फ्रेम ड्रॉप मिलते हैं। अगर एच डी I में आप गेम प्ले करोगे तो आपको लैग भी मिलते रहते हैं और आपको फ्रेम ड्रॉप भी मिल जाएंगे। तो आपसे इतना ही कहना चाहूँगा, अगर आप realme C3 में आज भी गेमिंग करते हो तो भाई आप स्मूथ हाई में या स्मूथ अल्ट्रा पे ही करें तो आपको गेम प्ले स्मूथ चलता रहेगा। तो आप देख सकते हो मैंने लैंड कर दिया है। आप देखने वाले अभी फिलहाल में कितने फ्रेम ड्रॉप मिलने वाले हैं। तो देख सकते हो मुझे फ्रेम ड्रॉप मिलने स्टार्ट हो चुके हैं और यहाँ पे आपको लैग भी दिख जाएंगे। तो भाई कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि फ़ोन एक साल पुराना फ़ोन हो चुका है और आठ हज़ार रुपये में आपको ये फ़ोन मिला था उस टाइम पे। अभी थोड़ा प्राइस हाई हो गया है तो उस बात पर ध्यान आप मत देना। अगर बात करूँ नया खरीदने की तो दोस्तों अभी आपको ये फ़ोन नया नहीं खरीदना चाहिए। हाँ अगर आपके पास से कहीं से सेकंड हैंड आपको मिल जाता है, आपको किसी फ्रेंड के पास है या आप कहीं से इसे OLX से बाय कर रहे हो पाँच हज़ार में, चार हज़ार में, तो आप बाय कर सकते हो। आप फिर भी इसमें इस फ़ोन के प्राइस के हिसाब से अच्छी खासी गेमिंग कर सकते हो। अगर आपको नया बाय करना हो तो इस फ़ोन का प्राइस कितना है मैंने आपको बता दिया दस हज़ार के आसपास। तो दस हज़ार में आपको Redmi 9 Prime मिल जाएगा, जो कि परफॉर्मेंस की बात करूँ तो लगभग दोनों की परफॉर्मेंस सेम है दोस्तों, लेकिन फिर भी Redmi 9 Prime में आपको कैमरे अच्छे दिए गए हैं थोड़े से इसके मुकाबले, और आपको उस फ़ोन में फिंगरप्रिंट सेंसर भी दिया गया है। तो उम्मीद करूंगा आपको वीडियो समझ में आ चुकी होगी कि हमें अभी हमें कौन सा फ़ोन खरीदना चाहिए। अगर आपके पास में realme C3 पहले से ही है तो फिर भी आप उसमें गेम प्ले करिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन नया बाय आप अभी इसे मत करना। और आपको OLX से कहीं से भी सेकंड हैंड मिलता है तो आप इसे बाय कर सकते हो। दोस्तों इतना ही कहना चाहूँगा, अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए इसी तरह की वीडियो लेकर आता रहता हूं। अभी भी आपका कोई भी सवाल है तो आप comment कर सकते हो, मैं आपको उसको रिप्लाई जरूर देने वाला हूं। और दोस्तों आपको मुझसे Instagram पर मिलना है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से जाकर आप मुझे डायरेक्टली Instagram पर फॉलो कर सकते हो और आपको जो भी बातें करनी है आप उससे बातें कर सकते हो, मैं वहाँ पे भी आपको रिप्लाई जरूर देता हूँ। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में कुछ इतना ही, मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।